चलिए दोस्तों आज हम जानते हैं कि यह जो पैड में श्टीकर लगा होता है इसे किस तरह से लगाया जाता है और कैसे हम इसे लगाएंगे इसे लगा देने से बहुत ही पैड के पैच में सुरक्षित रहता है और जल्दे रबर इसका घिस्ता ने क्योंकि आप जानते ही है कि यह रबर बड़ा मुश्किल से ही मिल पाता है मार्केट में तो चलिए इसके बारे हम जानते हैं कैसे लगाया जाता है यह आप देख सकते हैं यह मेरा SPD20X पैड है और इस पर जो है इस टाइप का चिपकाने का आता है यह देखी हम आज जानेंगे इसको हम कैसे चिपकाएंगे और यह बहुत सी आसान तरीका है चिपकाने का यह आप देख सकते हैं इसको चिपकाने के लिए हमें जुरत पड़ेगा यह इसलेशन है इसको जुरत पड़ेगा यह मार्केट में आसानी तरह के से मिल जाता है इससे हम चिपकाएंगे और यह भी हमारा मार्केट में मिल जाता है अगर आप लोग देखें होंगे तो इससे आप जान सकते हैं क्या है कैसे मिलता है नहीं आप लोग अगर मिले तो आप संपर्क हम से करें ले सकते हैं बिलकुल मिल जाएगा और इससे साठने के लिए मिनिमम खर्च जो है सो लगभग ही लगता है कोई ज्यादा खर्च भी नहीं आता है तो चलिए जानते हैं इसे हम कैसे साठेंगे कि यह मेरा है अश्टीकर और अश्टीकर में यह चिपका हुआ जो प्लास्टिक है इस प्लास्टिक को निकाल लेंगे नाखुन के सहारे और निकाल करके इसमें जो है सुलेशन लगाना है सुलेशन को खोल लेते हैं खोलने के बाद बिल्कुल अराम-अराम से इसमें लगाएंगे यह देखिए और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे इसमें ताकि कहीं छूटना जाए और बहतर ढ़ंग से उसमें चिपक जाए यह देखिए दोस्तों इस तरह से लगाना है और उसमें चिपका देना है ले जा करके टूटना जाए मेंवारा और अच्छें यह दोस्तों अरसके ले पाएंगे ले जाएंगे ले दोस्तों थे बाएंगे लेखिए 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 कि यह देखे देखे देखते हैं कि इस तरीके से चिपकाना है कि इसका स्टीकर यह हटा देना है कि देखे कि देखे देखेंगा है यह देखेंगा है यह देखेंगा है प्रोड़ लोगा है कि प्रेट लिए देख दो कि आप इस तरह से दोस्तों चिपका सकते हैं तो होटी है एजी तरीके से कि यह आप देख सकते हैं कि पूरे कि पैच में हम ने चिपका दिया कि पूरे कि तुरे तुसे हमें नहीं बजाना है कि उखड़ जाएगा इसको दो से तीन घंटे तक छोड़ देना है चलिए दोस्तों मेरा साटा हुआ यह अश्टी कर अब हो चुका है तिन से चार घंटे तक हो चुका है अब देखिए कहीं कोई दिकत नहीं है अच्छे तरह के से पूरा सट चुका है अब इसे बजाने में यूज कर सकते हैं देखिए कहीं कोई दिकत नहीं है बहुत ही लाजवाब इसमें चिपका है देखिए इस तरीके से आप इसमें अश्टी कर चिपका सकते हैं और सैप्टी रख सकते हैं इससे लगाने से रवबर जल्द घिस्ता नहीं और बहुत ही अच्छा रहता है धन्यवाद दोस्तों